नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर हमारे YouTube channel में आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट निकल के आई है कि पेंशनधारियों के लिए बहुत बड़ी खबर है। बदल गए हैं पेंशन के नियम। 30 नवंबर तक ये काम नहीं किया तो रुक जाएगी पेंशन। दोस्तों, किन पेंशन के किन नियमों में बदलाव हुआ है हम आपको सब डिटेल में बताएंगे। अगर आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करें तो चैनल को लाइक कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी बजा दीजिए ताकि गवर्नमेंट या पेंशन से संबंधित जितनी भी न्यूज़ आती है उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों के पास तुरंत पहुँच के। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के। दोस्तों, अगर आपके घर में पेंशनधारी बुजुर्ग है तो ये खबर आपके लिए है। सरकार ने पेंशनधारी बुजुर्गों के लिए नियमों में कुछ बदलाव किए हैं, जिनके मुताबिक 80 साल के ऊपर बुजुर्ग पेंशनधारियों को 30 नवंबर से पहले अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा करवाना होगा और ये सर्टिफिकेट बैंक या पोस्ट ऑफिस में जमा होगा जहां आपकी पेंशन आती हो। यह नियम 1 अक्टूबर 2021 से लागू किया गया था। अगर पेंशनधारी बुजुर्ग 30 नवंबर तक अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा नहीं करवाते तो अगले महीने में उन्हें पेंशन लेने में दिक्कत हो सकती है। हालांकि यह बहुत मुश्किल काम नहीं है क्योंकि आजकल कई बैंक ऑनलाइन सुविधाएं प्रदान करते हैं, बस उन्हें कॉल करके ही उनका रिप्रेजेंटेटिव अपने घर में बुलाना है। पेंशन के कुछ नियम होते हैं, जिनमें से एक नियम ये भी होता है कि पेंशन तभी तक किसी व्यक्ति के खाते में जाएगी जब तक वो जिंदा है। अगर वो व्यक्ति सर, सरकार से पेंशन ले रहा है तो उसकी मृत्यु हो जाती है तो लेकिन परिवार से ये बात छुपाता है तो पेंशन लेना जारी रखता है तो ये अपराध है। इसलिए हर पेंशनधारी को हर साल अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा करवाना होता है जो इस साल की तस्दीक करता है जो व्यक्ति अभी इस दुनिया में है। पहले यह होता था कि लाइफ सर्टिफिकेट बनवाने के लिए बुजुर्ग को जाना होता था और फिर अधिकारी खुद उन्हें देखकर उनका लाइफ सर्टिफिकेट बनाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है। कोरोना काल के बाद सरकार ने इस प्रक्रिया को आसान कर दिया। अब आप ऑनलाइन ही अपना लाइफ सर्टिफिकेट जमा करवा सकते हैं। बस आपको थोड़ा सा सहज रहने की ज़रूरत है ताकि आपकी पेंशन में किसी तरह की कोई दिक्कत ना हो। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।